Hi everyone, welcome to Electrical Wings. मैं हूं आपका दोस्त हरेश और आज के सेशन में हम सीखने वाले हैं contactor pickup and drop condition. ये जो Contactor है इसको मैंने कनेक्शन कर दिया है। ओके, अभी ये जो हमारा Contactor है वो ड्रॉप कंडीशन में है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कॉन्टैक्ट चारों के चारों ओपन कंडीशन में है। जब पिकअप होगा तब इस तरह से क्लोज हो जाएगा। ओके, सो आज के सेशन में हम सीखेंगे कि जब हमारा Contactor है उसका Shaded Ring लगा हुआ है तब Contactor का क्या रिएक्शन है, एंड जब Contactor के अंदर से Shaded Ring निकाल दिया जाता है उस कंडीशन में Contactor का क्या रिएक्शन रहता है। सो, हमको पता चलेगा कि Shaded Ring का महत्व क्या है, उसका Importance क्या है, वो हमें आज के सेशन में पता चल जाएगा। सो, इस Contactor का सप्लाई मैं ऑन करने जा रहा हूँ। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा Contactor जो है वो पिकअप हो चुका है। ओके, एंड हमारे Contactor में से कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। सो, अभी का जो कंडीशन है उस कंडीशन में हमारे Contactor के अंदर Shaded Ring लगा हुआ है। सो, उसकी वजह से हमारे Contactor के अंदर से कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं चारों के चारों कॉन्टैक्ट जो है वो क्लोज हो चुके हैं। ओके, अभी इसका सप्लाई मैं बंद कर देता हूँ। ओके, हमारा Contactor ड्रॉप हो चुका है। वन मोर टाइम। ओके, ये पिकअप हो चुका है एंड ये ड्रॉप हो चुका है। ओके, अभी नेक्स्ट हम देखेंगे कि अगर इसके अंदर से Shaded Ring रिमूव कर दिया जाता है then उस कंडीशन में क्या होता है। सो गाइज, यहाँ पे आप देख सकते हैं इस Contactor का ये जो हमारा कोर है, ओके, इसके अंदर से मैंने इन दोनों Shaded Ring को निकाल दिया है। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं। अभी Shaded Ring निकालने के बाद इस Contactor का मैं ट्रायल लूँगा एंड इसका रिएक्शन क्या होता है वो हम देखेंगे। सो गाइज, इस Contactor के मैंने दोनों Shaded Ring निकाल दिए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। एंड अभी हमारा Contactor जो है वो ड्रॉप कंडीशन में है। ओके, यहाँ पे आप देख सकते हैं। ओके, चारों कॉन्टैक्ट एनो कंडीशन में है। जब पिकअप होगा तब ये जो प्लंजर है वो नीचे चला जाएगा इस तरह से। सो, अभी हम इसको ऑब्जर्व करेंगे कि इसका रिएक्शन क्या आता है। सो गाइज, इस Contactor को मैं ऑन कर रहा हूँ, आप ऑब्जर्व करिएगा कि क्या रिएक्शन आता है। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये काफ़ी चैटरिंग साउंड कर रहा है। ओके, Contactor को मैंने ड्रॉप करवा दिया है, इसका सप्लाई ऑफ कर दिया है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं, ओके, Shaded Ring निकालने के बाद जब मैंने इसका ट्रायल लिया तो ये काफ़ी साउंड कर रहा है। Okay, so one more time guys, इसका हम ट्रायल लेते हैं।
यहाँ पे आप देख रहे हैं काफ़ी साउंड कर रहा है। सो, ये जो साउंड है, ओके, इसका ये मीनिंग होता है कि दोनों जो कोर है ई शेप वो एक दूसरे से अलग होने का ट्राई करते हैं और ये जो फ्रीक्वेंसी रहती है एक दूसरे से अलग होने की एंड चिपकने की, वो काफ़ी फास्ट होती है क्योंकि हमारा जो ज़ीरो क्रॉसिंग लाइन है वो काफ़ी जल्दी आता है। ओके, क्योंकि 20 मिली सेकेंड का साइकिल रहता है इसलिए। So I hope you guys learn something new. Okay, if you like the video please like, share and subscribe. Stay tuned for learning. Thank you guys.